हम लोग क्या लिख सकते हैं 6 को हम लोग 2 x 3 लिख सकते हैं and that is the factorization ध्यान देने वाली बात ये है कि जब ये 6 को हम लोग 2 हिस्से में तोड़ते हैं तो क्योंकि दोनों हिस्सा इसके factor हैं तो इन दोनों के बीच में हमेशा एक multiply का sign आना होगा ठीक है इसी को हम लोग factorization करते हैं हलांकि आप 6 को 1 plus 5 में भी तोड़ सकते हैं आप 6 को 1 plus 5 में भी तोड़ सकते हैं या आप 6 को 7 minus 1 में भी तोड़ सकते हैं लेकिन ऐसा है कि ना तो यहाँ पर 1 तो 6 का factor माना जाएगा लेकिन 5 इसका factor नहीं है तो factorization में ध्यान देना कि बीच में हमेशा multiply का ही term इस्तेमाल हो तो बहतर है और plus और minus यह sign नहीं आने चाहिए ठीक है otherwise यह factorized form में है यह factorized form में नहीं है हमें 5x square y minus 20xy square z यह दो term दिये गए है ठीक है और हमें इसे factorize करना है क्यों करना है तो कि देखिए यहाँ पर यह एक अलग term है और यह एक अलग term है और दोनों term multiply में नहीं है बलकि दोनों के बीच में plus या minus का symbol है तो अभी यह factorize नहीं है लेकिन हम लोग इसे factorize ऐसे करेंगे कि हम इसको ऐसे समझेंगे यह 5 into x into x into y यह दिया हुआ है जबकि यह दिया हुआ है क्या इसको भी factorize कर लेते हैं तो इसको लिख सकते हैं 5 into 4 into x into y into y into z अब देखिए इन दोनों में कुछ common चीजों को देखिए जैसे यह 5 और 5 आपको दोनों में common दजर आएंगे यहाँ पर x आपके 2 है यहाँ पर x केवल एक ही है हम यह कह सकते हैं कि चलो ठीक है यह जो एक x है वो दोनों में common है अगला x दोनों में common नहीं है और इसी तरह से देखो यह जो y है पहला term में भी है और एक y दूसरे term में भी है मतलब दोनों में जो जो चीज़े बिल्कूल एक समान है यानी common है हम लोग क्या कर सकते हैं यह 3 चीज़ें जो दोनों में common हमें दिखाई दे रही है तो क्योंकि यह इसमें भी लिखा गया है इसमें भी लिखा गया है है नहीं इसका मतलब यह हुआ कि इन दोनों को हम commonly बाहर लिख देते हैं 5xy ठीक है और क्या-क्या बचा उसके लिए एक bracket हम लोग देते हैं तो जब 5xy बाहर लिख दिया गया इसका मतलब पहला टर्म को 5 बाहर जा चुका है, x भी बाहर आ चुका है, y भी बाहर आ चुका है तो बचा क्या, ये वाला x बच गया तो हम इसे यहाँ पर लिख देंगे एक बीच का सिंबल माइनस बच गया उसे यहाँ पर लिख देंगे ये 5 हमारा बाहर हो चुका है ये बचा हुआ है, तो इसको लिख देंगे और ये दोनों बाहर हो चुका है यह दोनों बाच रहा है इसको लिख देंगे ठीक है अब देखिए अब यहाँ पर देखते हैं यह 5xy और यह पूरा टर्म यानि समझ यह 5 into x into y into x minus 4 y j जितने भी टर्म आपको यहाँ पर दिख रहे हैं अब यह total के total term multiplied में है इसलिए यह factorize form है and this is the answer हमें इसको factorize करना है तो हम यहाँ पर देखते हैं कि जो दोनों numbers जो दिये गए है minus 2 and minus 5 इन दोनों में कुछ भी common नहीं है लेकिन यहाँ पर जो x है वो two times आया है यहाँ पर x one times आये हैं इसका मतलब one x को हम भाहर कर सकते हैं यहाँ y के बारे में देखा जाए तो y में क्या है इसमें किवल एक ही y है जबकि इसमें दो बार y आया है यानि common तो हमें मिल रहे है numbers में कोई common नहीं है यहाँ पर x है यहाँ पर x है यहाँ पर x की संख्या दो बार आई है, यहाँ पर एक बार आई है तो एक बार दोनों में common हम ले सकते है y में भी क्या है, एक बार दोनों में मौझूद ही है हलाकि इसमें दो बार है लेकिन इसमें तो दो बार नहीं है तो एक बार हम दोनों में लिख सकते है यह common हो गया, एक ही जोड, minus हम दोनों में देख रहे हैं, तो ऐसा करते हैं, minus को भी हम common ले लेते हैं, है न, अब क्या क्या बच गया है, उसको देखा जाए, minus बाहर आ चुका है, 2 बच गया है, 2x में से 1x बाहर है, तो 1x लिख देंगे, y बाहर हो चुका है, हो गया, जब यह minus बाहर चला आया, तो क्या बचा, कुछ नहीं, यानि प्लस, जब यह minus बाहर आ गया, तो कुछ नहीं बचा, यानि प्लस बचा, 5 भी बच गया, यह x बाहर हम लिख चुके हैं, और 2y, दो बार जो y आया था, उसमें एक बार y बाहर है, तो एक बार y बच गया, तो अब हमा factorization by grouping, मतलब इसमें कभी-कभी ऐसा होता है, कि आपको जितने भी term दिये गए हैं, तो आपको सभी term में कुछ भी common ना मिले, हाला कि पहला बात तो यहीं देखना है, कि जितने भी term मौझूद है, उसमें कोई भी term common है या नहीं, पहला बात यह देखना है, लेकिन अगर पू बी नहीं है, इन दोनों में ए भी दोनों है, यहां नहीं है, तो ऐसी इस थिती में हम लोग पहले group लगाते हैं, दो-दो का चार तर्म है ना, तो दो-दो का दो group लगा के देखेंगे किस तरीका से common आए जाए, तो इसके लिए हम लोग group कैसे लगा सकते हैं, मान ले, इन द दिखेंगे, यह a group हो गया, अब देखो, यह b है और यह minus a है, तो b और minus a में हम लोग एक और group बनाएंगे, यह plus हो गया, यहाँ पर b आ गया और यहाँ पर minus a आ गया, तो हमारे पास दो group है, अब इन दोनों group में हम लोग अलग-अलग common लेंगे, तो पहले इन दोनों group में a दो बार आया है, और यहाँ पर a एक बार आया है, तो चलो, एक बार जो a है, वो तो दोनों में common है, इसको अगर बाहर निकाल लें, तो यहाँ पर a जो दो बार था, उसमें से एक बार a बाहर आ गया है, तो एक बार a बच गया, minus बच गया, a के बाहर चले जाने के बाद, यहाँ पे B बच गया प्लस यहाँ पे कुछ भी common नहीं है तो केवल B-A लिक देते हैं अब देखिए problem क्या है यहाँ पे हमारा term A-B है जबकि यहाँ पे term क्या है B-A अगर यह A-B होता तो हम कहते हैं कि दोनों में यह common आ गया लेकिन ऐसा नहीं है मतलब हमें इसके sign को उल्टा करना है A को minus से plus मिलाना है और B को plus से minus मिलाना है तो यह करने के लिए हम लोग यह करेंगे हम लोग मान लेंगे कि यह जो भी term है इसके अंदर से हम एक sign minus को बाहर ला रहे हैं तो जब minus को हम बाहर लाएंगे प्लस से क्या बन जाएगा माइनस और जो टर्म माइनस में था वो प्लस में हो गया और जो प्लस में था वो माइनस में हो गया इसको बोलते हैं माइनस को कॉमन लेना अब हम देखें दोनों में A-B कॉमन हो गया आप A-B को इतना इंटो वन भी समाच सकते हैं तो इन दोनों को जब पहला और दुसरा टर्म में a-b दोनों में common है तो इसे बाहर निकाल दिया जाए यानि a-b को bracket के साथ बाहर निकाल दिये अब बचा क्या इसमें a-b के चले जाने के बाद क्या बचा a minus ये वाला minus इसके चले जाने के बाद क्या बचा one और ये हमाद का अगला जो case है वो अगर तो हमारा अगला जो factorization का method है वो identity based है तो identity में हम लोग direct identity का इस्तेमाल करेंगे देखेंगे कि कौन सा टर्म का formula क्या होता है और direct उसी पर हम लोग set करेंगे जैसे पहले identity तो देखा जाए first a square plus 2ab plus b square इस format पर रहने पर इसका direct factorization होगा a plus b का whole square और अगर ये a square minus 2ab plus b square पर रहा तो a minus b का whole square अगर ये a square minus b square के जैसा रहा तो इसका factorization होगा a plus b into a minus b और इसके बाद अगर ये इस format रहा a cube plus b cube तो इसका factorization होगा a plus b into a square minus ab plus b square अगर a cube minus b cube पर आधारित रहा तो इसका factorization होगा a minus b into a square plus ab plus b square और इसके अलावा कभी कभी अगर ऐसा दिखे a square plus b square plus c square plus 2ab plus 2bc plus 2ca तो इसका factorization होगा a plus b plus c का whole square और अगर कभी हम लोगों को दिख्लाई दे दे ये format में a cube plus b cube plus c cube minus 3abc इसका factorization होगा a plus b plus c into a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus c तो ये सब कुछ फार्मूला है कुछ और भी आ सकते हैं नया तो इसके आधार पर इस format का ये factorization इसका ये factorization इसका ये factorization इसका ये factorization ऐसे ही सब आके चले जाएंगे तो मान लेता है कोई भी हमें एक example लेते हैं जैसे इस पर बेश्ट हमें एक example लेते हैं कैसे बनाएंगे example है a cube minus b cube चलो ठीक है सोचो अगर a के जागा पर 2 होता और b के जागा पर 3y होता तो हमारा जो question बनता वो बनता क्या 2 का whole cube minus 3y का whole cube मतलब 8 minus 27y cube ये होता और हमें लिखावा मिलता factorize 8 minus 27y cube अब आपके सामने ये सभी चीज़ें नहीं होगी किवल यही question होगा तो आप इसको देखिए और खोजिए ये किस format पर बेश्ट है क्या आपको लगता है कि ये first formula second formula ये third formula पर है नहीं ये 4 में भी नहीं है क्योंकि 4 में बीच में प्लस में हो इसमें बीच में क्या है minus यानि कि ये 5 के formula पर है इसको आप पहले formula के जैसा दिखलाईए 8 को आप a cube में क्या लिख सकते है 2 का whole cube जबकि इसमें क्या लिख सकते है 3y का whole cube अब ये format आ गया a cube minus b cube तो आप इस फालूला पर set कीजिए पहले a minus b लिखिए यानि 2 minus 3y उसके बाद अगला term है a square यानि 2 का square जो कि 4 होता है फिर plus a b इन दोनों को multiply करें तो 2 into 3 यानि 6y इसके बाद b square यानि 3y का square तो आएगा क्या 9y square हो गया तो देखिए यह और यह दोनों term के बीच में multiply है यह हमारा factorization हो गया तो यह जो factorization का लियम है तो आपको सबसे पहले देखना होगा कि जो भी question दिया गया है वो किस formula पर best है कभी कभी होता क्या है कि आपको इसी question में कुछ changes कर दिया जाएगा जैसे आप 8-27y cube आप इसको identify कर रहे हैं मान लेजिए किसी ने इसमें xy से multiply कर दिया अब question होगा 8xy-27xy4 अब केवल अगर आप इसको formula पर खोजते रहेंगे तो आपको यह formula manager नहीं आएगा इसके लिए आपको सबसे पहले इन दोनों में जितने भी common term है उसको बाहर निकालना होगा तो इनमें बाहर निकालिएगा क्या xy को अगर xy को आप बाहर निकालिएगा तो आपका हो जाएगा 8-27y का cube अब देखिए अब इसमें क्या है यह आपका दूबारा आ गया है और जब दूबारा आ गया तो इसका factorization आपको पता है और यह जो दोनों term है यह इसके साथ पहले से ही factorize हो चुका है है ना तो इसको factorization जैसे आप करते हैं ऐसे कीजिए फूरा factorize होया आगा तो कोई भी factorization को अगर बनाना है है ना तो पहला method एक simple आया आप सभी term में common चीज को खोजिए कभी-कभी आपको group लगा के भी factorize करना पड़ सकता है और कभी-कभी आपको formula पर खोजना हो सकता है कि किस formula पर सेट है या कभी-कभी ऐसा भी होगा कि उसी formula को थोड़ा complicated form में दे दिया जाएगा है ना तो आपको उसको simple form में लाकर के तब factorize बनाना करें हम अभाकर की इसा पर्चार आपको ना सबसकता है